आपके पास lava storm five G है या फिर lava blaze pro five G है, कोई भी फ़ोन है, तो यहाँ पे आप फ़ोन का सेटअप कैसे कंप्लीट कर सकते हैं। तो इसके लिए आप यहाँ पे सबसे पहले ये जो लैंग्वेज है इसको चेंज कर लेंगे, लेकिन अभी मैं आपको रेकमेंड करूँगी कि इंग्लिश लैंग्वेज में ही आप रहने दें। अगर आप किसी और कंट्री से बिलोंग करते हैं या जिस लैंग्वेज में चाहते हैं उसे सेलेक्ट कर सकते हैं। और इसके बाद आपको स्टार्ट पे क्लिक करना है, स्किप कर देना है सिम को और सेटअप ऑफलाइन पे क्लिक कर लेंगे, कंटिन्यू क्लिक कर लेंगे, नेक्स्ट। इसके बाद यहाँ पे एक्सेप्ट एंड मोर, और यहाँ पे लॉक हम बाद में सेट करेंगे, इसको अभी स्किप कर देंगे। तो ये क्विक सेटअप बोलते हैं इसको, विदाउट गूगल अकाउंट या फिर विदाउट सिम, ठीक है। तो अब यहाँ पे आपका सेटअप कंप्लीट हो चुका है। अब आप यहाँ पे सिम डाल के गूगल अकाउंट वगैरह लॉगिन करके आप इसका कंप्लीट सेटअप कर लेंगे बाद में, क्योंकि यहाँ पे ये जो एंड्रॉयड सेटअप का ऑप्शन आता है ना, तो इस पर आपको क्लिक करना है। अब ये कह रहा है किसी नेटवर्क से कनेक्ट कर लो, चाहे आप वाईफाई कनेक्ट कर लो या फिर सिम डाल लो। तो यहाँ पे मैं वाईफाई कनेक्ट कर लूँगी, कनेक्ट। इसके बाद बैक, कंटिन्यू, वेट कर लेंगे। सेटअप प्रिपेयर हो रहा है, वेट कर लेंगे। तो इस टाइप से ऑप्शन आ जाएगा। अब यहाँ पे इसको ऐसे कर लेंगे। इसके बाद अगर कोई पुराना फ़ोन है आपके पास, उससे आपका डेटा कॉपी करना है लावा के फ़ोन में, तो आप यहाँ पे नेक्स्ट कर देंगे, अदरवाइज़ don't copy पे क्लिक कर लेंगे और एक बार और क्लिक कर लेना है। और अगर आप पुराने फ़ोन से कोई डेटा नए फ़ोन में शिफ्ट करना चाहते हैं, ट्रांसफ़र करना चाहते हैं, तो उसकी वीडियो आपको आई बटन में मिल जाएगी, प्लेलिस्ट प्लेलिस्ट में चेकआउट कर लेंगे। इसके बाद वेट करेंगे और यहाँ पे ना गूगल अकाउंट आप साइन इन कर लेंगे। तो कोई भी प्ले प्ले स्टोर का अकाउंट है या गूगल अकाउंट, जीमेल अकाउंट यहाँ पे डाल लेंगे और नेक्स्ट कर देंगे। अभी फ़िलहाल के लिए मैं इसको स्किप कर देती हूँ और यहाँ पे लॉक भी मैं स्किप कर दूँगी, नो thanks. तो यहाँ पे आपका एंड्रॉयड सेटअप वाला सेटअप भी कंप्लीट हो चुका है। तो दोनों वीडियो मैंने एक ही वीडियो में कवर कर लिया है। इसी टाइप की इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए आई बटन पे क्लिक कर लेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।